कुटुम्ब सद्व्यूलंदरी की नमस्कारालों मैं तिरुपति वेंगिटे स्वामी को स्रद्रापुर्वक प्रणाम करता हूँ भक्ती धारा के संत अन्ना महिया को नमन करता हूँ यहाँ तिरुपति और चित्तूर से भी अनेक साथी आये हैं आप सभी का भी अभिनंदन करता हूँ निनो तिरुपति वेंगिटे स्वारा स्वामी की नमस्कारान ते लिजे स्चुनानों बत्ति प्रदाथा इना संत अन्ना महिय के प्रणामाल ते लिजे स्चुनानों तिरुपति मरियो चित्तूर निंडी इकड़िक वच्ची ना मित्तुल अंदर की गुड़ा नेन अभिनंदन ते लिजे स्चुनानों भाई और भेनों राइल सिमा में सामर्थ की कोई सिमा नहीं यहां माइन्स है यहां मिनरल्स है यहां दिव्य भग्य टेम्पल्स है यहां महनती किसान है टेलेंटें नवजवान है और तुरिजम तुरिजम की अपार संभावना है इसलिए आज मोधी आपके पास आशिरवाद लेने के लिए आया है मोधी का लक्ष है राइल सिमा का डेवलप्मेंट नई उचाई पर पहुँचे मोधी का लक्ष है आंधर प्रदेश का विकास मोधी लक्ष है आंधर प्रदेश विकास है सोधरी सोधर मुणलर राय सिलिमलो इन्नो समस्यल उन्नै आ समस्यल के हद्धे लेदु इकड़ गनुलु उन्नाई मरियु कणिजालु उन्नाई इकड़ भव्यमैना दिव्यमैना देवालाहलु उन्नाई इकड़ कस्टपड़ी पंचेसे रहितुलु उन्नारु प्रितिबावंतवैना युवकुलु उन्नारु मरी परियटकं परियटका केन्दरालिकेक अवकासाल एन्नो उन्नाई साथियों आप सभी ने दसकों तक दूसरों पर भरोसा किया लेकिन आपको क्या मिला यहाँ डेवलप्मेंट नहीं हुआ यहाँ सिचाई की सुविदा नहीं है यहाँ इंडस्ट्री नहीं है यहाँ किसान परिशान है यहाँ नवजवानों को काम के लिए दूसरे सहरों में जाना पड़ता है आप मुझे बताईए यह हालात बदलने चाहिए या नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा आंधर प्रदेश में डबल इंजिन सरकार आंधर प्रदेश नो कुड़ा डबल इंजिन सरकार रावाली मित्लर मीरंथा दसाप्धालगा अनेकमंदिनी विस्वासनलों उच्छारू रायलसीमा आंधर प्रदेश को अनेकमंदि मुख्यमंदिन निच्चिंदी इच्चारा लेदा कानी मेरू एमिपोंदेरू इकड़ अबुरुद्धि जर्गने लेदू इकड़ सागुनेट सम्मन्नीचिना सौकर्यमे लेदू इकड़ परिस्ट्रमल लेवू इकड़ रैत्तुलों आंधोल्ड उन्नारू इकड़ उज्जोगाल कोसम इनकोका नगालू वलसवेल्यासनल परिस्टित एरपडिन्दी में नक्षपन्डे ये परिस्टित मार्चाला वद्दा आईते में रेंचे आले आंधो प्रदेश लोग कोड़ा डबल इंजन सरकार तिसकराव आले साथियों आंधो प्रदेश की जन्ता ने बड़ी उमीदों के सार वायसार क्रंग्रेस सरकार बनाई थी लेकी इनों ने आपके साथ विश्वास गात किया वायसार क्रंग्रेस ने यहां गड़ीबों का नहीं माफिया का विकास किया वायसार क्रंग्रेस के मंत्री कैसे यहां गुंडा गिंधिक करते हैं यहां रावडी राज चलाते है वो सब के सामने है मैं तो हरान हूँ जिस सेन माफिया के काराण अन्ना महिया डेम तूट गया पचीस-तीस गावों को नुक्सान हुआ दरजनों लोगों की जान गई ये से माफिया को यहां की सरकार बढ़ावा देती है मैं ऐसे हर माफिया को कहूंगा YSR Congress Government जाने का Countdown शुरू हो चुका है एंडिये सरकार यहां के हर माफिया का इलाज करेगी पक्कार ट्रिट्मेंट करेगी अधि मीर अंदरों चूस्त्तुन्नारू इकड़ एसक माफिया कांडंगा अन्नमयडाम कोट्टुकु पोयिंदी अधि नेनु चूस्ती आस्यर्य पोयियानू इरवेदु मपई ग्रामालू नस्तन्चे कुरिंदी पन्नेंडु मंदी मरणिंचारू इलाण्टी माफिया इकड़ प्रिभुत्वं मद्धोत्तु लविस्तुन्दी नेनेलाण्टी प्रिथी माफिया के चपदल्च कुनानू मीज़ कक्काउंडों मदलें इन्देनी इन्डे प्रिभुत्वं एकड़ प्रिथी माफिया के चिकेट सजे सुन्दी वकक्करनी पक्का ट्रीट्मन्ट चे सुनें ते यह सुनानू आप बताईए आपके जीवन में साफ पानी जरूरी है या नहीं मोदी घर घर पाइप से पानी पहुचाना चाहता है लेकिन यहां की सरकार जल जीवन मिशन में भी ठीक से सहीयोग नहीं करती पोला वरम प्रोजे के साथ इन्होंने क्या किया यह आप इतने सालों से देख रहे हैं इन्होंने रायल सिमा के किसानों को भी इरिगेशन की सुविदाई नहीं दी यहां एंडिये सरकार बनेगी तो सिंचाई के प्रोजेक्ट तेजी से पूरे होंगे मेरी शप्पणि मेरी जीवितनलों स्वच्चमैन नील्लों अवसरमा लेदा इन्टिन्टिकी पैपले इन्द्वारा नीटिन अंधिन्चालनी मोडी कोरकुट्टुननारू कानि इकड़ प्रबुत्वम जलजीवन मिशन की सरेइन साकार मंधिच्च्टन लेदू पोलवरं प्रोजेक्ट कोसम वाल्ड एमी चेसारों मन अंदरों इन्दी चोंस्टा निचे चूस्तुन नाम साथियो जब स्ट्रॉंग गवर्मेंट होती है तो देश भी स्ट्रॉंग होता है आज भारत स्ट्रॉंग है के नहीं है यहां से तो बहुत सारे साथि गल्प के देशों में है गल्प के देशों में भारतियों की आज रिस्पेक्ट बढ़ी है की नहीं बढ़ी है वहां किसी भी साथि को प्रॉब्लेम होती है तो मोदी सौल करता है अभी कतर में हमारे साथ ही पहुँच गए थे दज साल पहले वाली कॉंग्रे सरकार होती तो उनका बचना मुश्किल था लेकिन हम उन साथियों को सुरक्षित वाफिस लाए ऐसा क्यों हुआ क्योंकि आपने एंडिये की मजबूत सरकार बनाई इसलिए आपका हर बोट एंडिये को मिलना चाहिए मिथुरार एपकोड़े एटे फे उकक शेक्ति वन्तवैन प्रभुत्त वोंट उन्दो अपकोड देशं शेक्ति वन्तंगा मारत तुन्दी इरोजु बारत देशं शेक्ति वन्तंगा बलंगा उंदा लेधा इकड़ नुच अनेकमंदी मित्तुलू मिडिलेस्ट गल्फलो उन्नार। साथियों मोदी नेशन बिल्डिंग के मिशन पर निकला है। लेकिन कॉंग्रेस देश को रिवर्द गियर में ले जाना चाहती है। कॉंग्रेस लगातार धमकी दे रही है। कि जो बड़े काम पिछले दस साल में हुए हैं वो उन्हें रद कर देगी। कॉंग्रेस कहती है आर्टिकल 370 को वो वापिस लाएंगे फिर से। कॉंग्रेस कहती है CAA कानून को रद कर देंगे। कॉंग्रेस कहती है गरीबों को जो फ्री राशन मिलता है वो योजना बंद कर देंगे। कॉंग्रेस कहती है देश के गरीबों को फ्री मेडिकल टेक्मेंट जो मिलता है वो योजना भी बंद कर देंगे। कॉंग्रेस कहती है राम मंदीर पर सुप्रिम कोटला फैसला भी पलड देंगे। राम मंदीर पर ताला लगा देंगे। क्या आपको ये सम्मंजूर है क्या मित्लारा मोडे देश निर्मानावने लक्षन तो बैल देराडू देशानिक मुन्दु केलिक्तिन किस्गेल्डन कोसों पगुलू रात्री कस्ट पड़ि पंजेस्सुनाडू कानि कांग्रेस देशानि रिवर्स केरलो वενक्क तीस्केल्णावलेन प्रेत्तवन चेस्टुन्दी कांग्रेस निरंद्रम पेदरिस्टुन्दी एवेधै पेद्धै पफपनिलू गत्पदीसमुच्छाल पट्टी में चेशामों, वाचि नन्नित्नी रद्धुचेस्ताम नारू Конگ்ரஸ் चप्तrado양 defects μέ abund Dakar साथ्यों, पूरी कॉंगरेस पार्टी भारत की संस्कृती और विरासत से कट चुकी है कॉंगरेस जड़ों से एक दम कट चुकी है कॉंगरेस के मन में हमेशा विभाजनकारी सोथ रहती है कॉंगरेस का माइंसेट ही देश को टुकडों में देखने का हो गया है और इसलिए ही कॉंगरेस के नेता कभी भारत को एक राष्ट मानने से इंकार करते हैं तो कभी देश को बांटने की बात करते हैं आज कॉंगरेस के एक और बड़े नेता ने फिर कॉंगरेस की विभाजनकारी सोच का प्रदसन किया गांधी परिवार के बेहत करीबी और सहजादे के सबसे बड़े सलाकार ने जो कहा है वो शर्मनाख है कॉंगरेस को लगता है कि जो लोग नौर्थिस के लोग है वो चाइनीज की तरह लगते है क्या ऐसी बाते देश स्विकार कर सकता है क्या कॉंगरेस को लगता है कि साउथ इंडिया के लोग आफ्रिकन जैसे दिखते है मैं जराश्चितर रमियाज जेदे पूझना चाहता हूँ क्या करनाटका के लोगों पर यारोप आप स्विकार करेंगे क्या मैं तिलगा के कॉंगरेस के मुक्य मंत्री को पूझना चाहता हूँ क्या वे इस प्रकार के आप को सुकार करेंगे क्या मैं तमिल नारू के मुख्य मंद्री को पूछना चाहता हूँ जो तमिल समस्क्रिती की बात करते हैं इतना बढ़ा घंबीर आरूप लगाया है क्या तमिल नारू डियम के कॉंग्रेस के साथ अपना राता तोरने की गोशना करेंगे क्या तमिल स्वाविमान के लिए तमिल लोगों के लिए क्या वो हिंबत है क्या उनमें कॉंग्रेस को लगता है कि पस्ची में भारत के लोग अरब के लोगों जैसे दिखते हैं मैं जरा बाणा साथ ठाक रेके नकली स्थिविस एना के जो उनके संतान बैय मैं नकली संतानों को पूछना चाहता हूँ मैं जड़ा उनके मेंटर बुजुर नेता से भी पूछना चाहता हूँ इन्हों ने कहा है कि पस्चिम भारत के लोग अरब नस्ता के हरभी लगते है क्या महारास्ता के लोगों को ये भाषा मंजूर है क्या कॉंग्रेस को लगता है कि उत्तर भारत के लोग गोरो जैसे दिखते हैं क्या आपको ये बात शुकार कर सकते हैं क्या सत्ता के लिए देश का बटवारा कराने वाली कॉंग्रेस अब भारतियों पर नसलबादी टिपड़ी करने पर उतर आई है क्या हो गया है कॉंग्रेस पालिटी को और ये बात जरा जो उनकी इकोसिस्टिम है वो भी समझें कि आप इनका बचाव करने की कोशिश मत करो क्योंकि जो सहजादे के फिलोसोफनेंग गाइड ने अमेरिका में बोला उसके चार दिन पहले खुद सहजादे ने युवकों के बीच में कहा कि अमेरिका में इस रंगे लोग पेपर सेट करते हैं तो इस रंगे लोग परिशा में ना पास होते हैं इस रंगे लोग पेपर सेट करें तो सब पास होंगे हिंदुस्तान पर भी उन्होंने वही टिपड़ी की थी जिसका विस्तार साजादे के गुरु ने किया है ये दोनों की बाते मिली हुई बाते हैं सोच समझ करके बोली हुई बाते हैं और मैं पूरी कॉंग्रेस पार्टी पर साजादे पर इस शाही परिवार पर गंबी रारोप लगाता हूँ अरे मुद्दे नहीं हैं तो कम से कम हम बारतियों का मखोर मत उड़ाओ तीसरे फेज में घुटने टेकने की बॉगलाट में ये लोग कुछ भी कहे जा रहे हैं लेकिन देश कॉंग्रेस की एक एक विभाजनकरी बात को सुन रहा है समझ रहा है क्या आप ऐसी सोच वाली कॉंग्रेस को देश वाश्यों के मैं कहना चाहता हूँ सिर्फ मैं आंदों मैं नहीं कह रहा हूँ मैं देश के जहां जहां चुनाओ भागी है समी देश वाश्यों को कहना चाहता हूँ ऐसा गुना करने वाली कॉंग्रेस को बक्षा नहीं जाना चाहिए उनको सजावनी चाहिए से देश विवजनेगे के कारण मैं sentir. कौ로 कॉटूमान लोग अथि Δेक्णिरक वेक्ते, इविधेंगा गांधी परिवारानिक देक्र के वेक्ते, माक्तला आड़ क्नल मुझेग vibr oldीव व्रो देशन लो भारत देशं मत्तं कोडा दक्षिनादी रास्थालु उत्तरवाधी रास्थालें殆 गा विवजन चेया आले इप़े मात्टलाडत trendsु नार। इवादा दक्षिनादी रास्थालु विवजेश अवी वेरु अजे इपखे मात्लाडत चुनार। इवाला मनम कर्नाटर के संबन्दी चिने वेक्तोलू में वेरे राष्ट्र मेंटे उपकोंटारा इवाला तमिल्नाड संबन्दी चिने वाल्लू तमिला संस्कोतनी पुगिडे मुख्यमंत्रे में वेरे देश्वंटे उपकोंटारा इवाला गांधे परिवारानी की अथी दिग्गिरिगा उन्डे वियक्ती इवाला माटलाली वेत्व नयो मनंदन्नी कोड चाला बाधन कुर्च यस्त्थु नै इवाला भालतेकरेकार संबन्निचिन एधेते अथी दिग्गिर संस्तोल नयो वाप्डेक सम्वनी चेने प्रद्धिल वुरेतु नारो वाळल मुलालकि दूरम्यप्य यहां पांग्रेस्च यूपका भार्षए देत्तुंदो आ भाषच की वाळुकोडा वन्तपार्टवे देत्तुंदो अच्च दो दुरदु शिक्रम इवाला कांग्रेस पार्टी केवला अधिकारं कोसम देशानिक सम्मनेरें विबजुना मरोकसारी तीस्गरावाल जप्पी देशानि मुखल वुखल शेयाल जप्पेक प्रेत्तन जेस्टुन्दी इदि केवला मिगे चप्टर लेदु देश अव्याप्टिंगा उन्ना अंधिर की कुडा हैच्चरिक तेली जेस्टुनानू कांग्रेस आलोचनलोने देशानि विबजिन चालन जेप्पी पालिन चालन जेप्पी तल्ला वालल जेप्पेक आलोचना अमिरिका के योवनेत विल्टे अक्कड कोडा इटोवन्टी माटले माटलाड़ बारत देशं गाव्रोवं तग्गेचे विदंगा प्रेत्तन चेसाड़ू साथ्यों आज एंडिये सरकार देश में इंडस्ट्रियल कोरिडॉर बनाने पर बल दे रही है यहां भी देखिए कितने एक्स्प्रेस वे बन रहे हैं चारों तरफ फोर लेन, सिक्स लेन, हाईवे बन रहे हैं नंदियाल, एरा गुंटला, रेलिवे लाइन का काम पूरा हो चुका है नई कडपा बैंगलूरू रेलिवे लाइन स्विक्रूत हो चुकी है कडपा एरपोर्ट के नए टर्मिनल का निर्माण हो रहा है आने वाले पांच साल में इंफ्राट्रेक्टर के ऐसे हर काम का और विस्तार होगा बीजेपी ने गोतना किया है कि साउथ में भी बुलेट ट्रेन चला ही जाएगी आप मुझे बताईए आंधरप देश में बुलेट ट्रेन चलनी चाहिए कर नहीं चलनी चाहिए मित्तिलारा नेडु देशनलो पारिस्वामेक कारेडाल निर्मानक्तों एंडिये प्रभुत्त्वं पेद्ध पेट्वेट वेस्तुंदी इदिकोड चुटेंडी देशनलो अनेकरकालेगा एक्स्पेस आइवेल निर्माना उत्तुनाई अन्नी वैपुलार नालुगिलेएनलो आललेलोर जात्तीयर आधार निर्माना उत्तुनाई इकड़ नंजाला एरकोंटला रैल्वेलेएनलो पनलु पूर्त्वैयाई कडपा बैंगलूर मज्जा कोत्त रैल्वेलेएनलो आमोधोन लबीशिन्दी कडप विमास्रयान के कोत्त टेर्मिनल निर्मानान के पूर्थ निर्मानलों वोंदी राबोय ऐधु सोंस्राललों मौलिक सदुपायला पनलू मरिंत गा विस्तरिस्ताई बीजेपी प्रेकटिस्टु नेविटेंटे दक्षीनादी रास्ट्राले कोडा बुलेट ट्रेन कावाला नि मिरनाक्षपंडे आंद प्रिदेश की बुलेट ट्रेन कावाला वद्दा साथियों राहिल सिमा के किसानों का जीवन सिर्फ और सिरफ एंडिये सरकार ही बदल सकती है यहाँ टमाटर बहुत उगया जाता है आने वाले पांच साल में हम टमाटर जैसे सब्जियों के लिए स्पेशल स्टोरेज के क्लस्टर बनाने जा रहे है पुली वेंदुला में बनाना प्रोसेजिंग क्लस्टर से किसानों और नवजवानों को बहुत लाब हो रहा है आने वाले पांच सालों में फूर्ड प्रोसेजिंग इंडस्टरी का विस्तार होगा इसमें भी एप्पियों एनी फार्मार प्रोडूशर और नाशन को मदद दी जाएगी मित्फुलहरा रायल सेमलो रहितुल जीवितानी केवलं एंडिये प्रिवुत्वयम मार्चकल उत्वंदी इकड़ टमाट्टा पंटनु विस्सारंगा पंडिस्सार राबो आईदु सोंच्छालों में टमाटो मर्यो इतरक्कुरगायल कोसम प्रेच्चेक सीतल गिड्ड़ंगेलो क्लस्टल लो श्रुष्ट्रिंच बोत्तुन नाम पुलिवेंदलो अरिटि पंडु प्रासेसिंग क्लस्टल वल्ला रहित कु युवत कु लब्दी चे कूरत्तुन दे राणुन आईदु सोंच्छालो फुट प्रासेसिंग रंगलो मरिंत अगा विसरिस्टुन दे इंदुलो कुड़ा एफपी ओ रहित वुत्पादक साउस्टल को सहकार मन्नीच बढ़तुन दे एंडिये के जितने भी हमारे ये कैंडिडर है MLA का चुनाव भी साथ साथ है हमारे सभी MLA के जो उम्मीदवार है आप सबसे मेरा अगरा है इस छेतर के कल्यार के लिए इन सब को विज़ई बना करके बेजिए इनके अलावा राजम पेट लोगसभा सिट से भाजपा प्रत्यासे मेरे मित्रा किरान कुमार रिड़ि चित्तूर लोगसभा सिट से टीडीपी प्रत्यासी प्रसाद राव तिरुपती लोगसभा सिट से बीजेपी प्रत्यासी वारा प्रसाद राव कडपा लोगसभा सिट से टीडीपी प्रत्यासी वुपेश रेडी इन मेरे सभी साथ्यों को जिता करके दिल्ली भेजिए और जब आप इनको वोट देंगे न तो वोट दिल्ली में सीजा मेरे खाते में जमा होगा साथियों जादा से जादा मतदान कराना कराएंगे जादा से जादा पोलिंग बुच जितने जितेंगे अज़ा मेरा एक काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे गर-गर जाईएगा और कहिएगा कि अपने मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आप सब को नमस्कार कहा है मेरा नमस्कार पहुँचा देंगे बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार